हेलो फ्रेंड्स इन्वेस्ट फोर एवर में आपका एक बाफिल से स्वागत है और इस वीडियो में बात करने वाले है आज की डेट में जो मिल्टिपल कंपनी के रिजल्ट आये है कुछ कंपनी के रिजल्ट अभी पेंडिंग आ गए और अभी तक आये नहीं है तो अगर नह करें चाइनल इन्वेस्ट फोर एवर को सब्सक्राइब करें शेयर करें फैमिली फैंस के साथ कि इस तरीके की वीडियो आपको डेली बेसिस पर मिलती रहे और अगर हम यहां पर देखें मिंडा इंडिश्टी से लेटें यहां पर वीडियो आपको बनाई गई है अगर अगर आपकी सहूलियत के लिए मैंने यहां पर प्ले लिश्ट बना रखी है आप नियू है यहां पर क्लिक करें यहां पर बहुत सारी ऐसी वीडियो मिलेंगी जो आप देखके अच्छा मार्किट की नॉलिज दे सकते हैं Q4 से रिलेटिड आपको रिजल्ट देखने तो य ट्विडियन की बात कर से दिखना के यहां पर तो यहां पर दोड़ा सामी नीचे आउगा और आपर इनके देखलेंगे यहां पर देखके इन-धृ म यहां पर इनके रिजल्ट है यह इस ब्सक्रा फीग दान्य ये के रिजल्ट है टोटल रिवेन्यू टोटल इंकम की अगर बात करें शहहार तैतालिस मिलियन से रुपीज के या पर रिवेन्यू है इससे पहले शहहार दोसो असी था इससे पहले 6308 मिलियन से रुपीज था तो अगर बात करें शहार इंकम में गिरावट है अगर बात करते हैं शहार देने के बाद प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की या प्रॉफिट वोदा पीडियर की तो 294.39 मिलियन से रुपीज इससे पहले 257.97 था इससे पहले 376.07 मिलियन से रुपीज तो yearly basis पर भी यहां पर जिरावट है बट quarterly यहां पर कंपनी ने परफॉर्म कर दिया तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब है थे के लॉगडाउन था इसकी वज़े से यहां पर शेयर में उस तरीके इसका परफॉर्मस नहीं आया है yearly basis पर जैसे जासे लॉगडाउन अब अनलॉकिं होगे तो यह कंपनी भागती भी तो कंपनी आगे चलके अच्छा कासा प्रफॉर्म कर सकती है तो ध्यान रखिए गा इसके लापर बात करते हैं एच सी फूर्स लिमिटेड यह पैनी स्टॉक मेजर आ रहे है ओके यहां पर दिखा था रिजल्ट तो मैंने की चलो देगर देख लेते हैं इलेक्स में यहां रिजल्ट है टोटल इंकम की बात करें तो यहां पर 3883 रुपी से पहले 3000670 से पहले 4,399 तो yearly basis पर गिरावट है यहां पर यहां पर जंप है एक्सपेंस की बात करें 3830 से पहले 3635 से पहले 430 4372 रुपीस तो यहां पर yearly basis पर expense भी कम है पर quarterly basis पर expense बढ़े है profit for the period की बात करें तो देखिए 32 लाग में पर profit है इससे पहले 30 लाग करता है इससे पहले 48 तो yearly basis पर गिरावाट है बट quarterly basis पर company ने यहां पर perform करना शुरू कर दिया तो इस तिच की ध्यान देना company करती कैसे लिए अगर आप चाहेंगे तो वीडियो बना के आपके सामने पेश कर देंगे 27-27 पैसे का EPS इस बार का इससे पहले 25 पैसे का था इससे पहले 41 पैसे का EPS था तो यहां पर इस company का नाम कि है NFC Foods Limited तो यहां पर देखिया फैनी स्टॉक है तो इसके लाव बात कर लेते मजगाव डॉक शिप्यार की जो कि अभी ही यहां पर लिस्ट होता हुआ दिखाई दिया था यह कुछ टाइम पहले ही और अच्छा का सब इसे रिस्पॉंस भी मिला था तो अगर हम बात करते है दिविडेड भिट्क हर तो यह दिविडेड दिया जाया यहां पर कंपणीने 5 फो अने कार इनल ép में फ् सारिव पिस पार एकालीikk है थी यहां पर नैवार इन उन्स सटीट है तो आरिकति हैं बात करते है फ्रुम की तो 1,37,854 इसे पहले 1,55,000 इसे पहले 1,17,000 तो yearly basis पे अच्छा परफॉर्म किया है बट quarterly basis पे यहां पर गिराबट है टोटल expense की भी बात करें तो 1,08,148 है इसे पहले 1,38,000 था इसे पहले 1,09,295 था तो expense yearly basis पे बड़े है बट quarterly basis में यहां पर थोड़े से यहां पर गिराबट है इस चीश को देखना है अगर बात करें profit for the period की या for the year की तो यहां पर आप देख सकते है 25,009,14 रुपीज का profit है इसे पहले 14,137 था इसे पहले 7,468 था तो company ने yearly as well as quarterly basis पे अच्छा खासा perform किया जो कि इसके EPS में भी जलकेगा 12,85 पैसे का EPS इस बार का इससे पहले 7 रुपे गाता इससे पहले 3,70 पैसे गाता तो company yearly basis पे अगर हम बात करें yearly basis पे काफी बैती लबर 4X यहां पर perform करके दिखाया हो quarterly basis पे भी company ने अच्छा खासा perform करके यहां पर दिखाया है तो company की तरफ बने रहिएगा company अच्छा खासा result आपके साहने पेश कर दिये इसके लब बात करते हैं LG बाला किष्ण है ब्रॉज लिमिटेड की तो अगर बात करें यह शेर हमने 300 के आसपास चुना था मैंने वीडियो भी बनाई थी और आपको का थे शेर को लीजेगा 356 के गेन सॉरी 15-16% के गेन आपको विदिना मंत भी नहीं कहेंगे विदिना फ्यू डेज आपको मिलते हुए नजर आ रहे हैं यहां पर कंपनी ने अनूंस किया अगर बात करें यहां पर 10 रुपे का डिविडेंट यहां पर कंपनी ने यहां पर दिया है इसके लाबाबाब अ यहां पर इसके रिजल्ट से लिटेड तो हमें थोड़ा सा नीचे आना पड़ेगा तो यहां पर आप देख सकते हैं तो consolidated as well as अगर बात करें यह यहां पर आपको मिलेंगे इन लेक्स में थोड़ा समय जूम कर लेता हूं so that we can properly view it अगर देखे तो total revenue देख लीजिए 48,253.47 था इससे पहले 33,676 तो revenue में yearly basis as well as quarterly basis पे अच्छा कासा जंप है जो की काफी बहतरी बात है और जो अगर expense की बात करें total expense of 41,419 इससे पहले 40,000 था इससे पहले 31,972 था तो expense ही बढ़ते हुए नजर आ रहे है जिसका effect profit में पढ़ेगा net profit for the period की बात करें तो 5,719 रुपीज का profit इससे पहले 5,408 था इससे पहले 17,68 रुपीज का यहां पर profit था तो अगर बात करें yearly basis पर company ने काफी बैतरी परफॉर्म किया है और quarterly basis पर बात करें तो quarterly basis पर भी company ने अच्छा का सा परफॉर्म किया है अप हमारे पास share है तो कल की देट में यह शेयर ध्यान रखना है एक शेयर भागता हूँ आपको नजर आएगा और इससे एलेटेड अल्रेडी वीडियो बना रखिया देखिया कई लोग कहते है कि साथ साथ वीडियो टार्गेट भी बता दीजिए तो साथ सारी चीजे बताना और जब हम multiple companies के result देख रहे हैं तो easy नहीं होता इसके लिए हम अलग-अलग वीडियो बनाते हैं और आपको टार्गेट उसके business model as well as fundamental हम देखते हैं तो यहां पर अब देख लीजिए 18 रुपे 22 पैसे का EPS है इससे पहले 17 पैसे का EPS है इससे पहले 5 रुपे का EPS था तो company ने 3x यहां पर perform किया है yearly basis पर और यहां पर अगर बात करें अगर हम बात करते हैं अगर हम यहां पर सेम रिजल्ट ही है अगर बात करें यहां पर Consolidate में भी यहां पर सेम रिजल्ट यहां पर सामने आ रहे हैं तो company ने अच्छागासा perform किया है कल की देट पेस की तरफ धान दीजेगा अच्छागासा हमें profit भी हो रहा है within a few days यहां पर आ सकते हैं नीचे थोड़ा साम चाहते हैं तो यहां पर इसके रिजल्ट हमें मिलते हुए दिखाई देंगे हम एक मिंट हो एक लाक्स यह यह अर्ली बेसिस पर आगाया एक मिंट दीजेए और थोड़ा नीचे देख लेते हैं वरना दुबारा एक बार निकाल लेंगे इसके रिजल्ट हाँ दे कि आ गए रिजल्ट तो इनके रिजल्ट है इन मिलियंस में अगर बात करें यह इस बार के रिजल्ट है यह क्यू थोड़ा से लेक कर रहा है तो यहां पर आप देख लीजे टोटल इंकम 4,792 लेक्शन रुपीज से पहले 4,032 लेक्शन रुपीज से पहले 3,676 तो कंपनी ने yearly quarterly दोनों बेसिस पर शाखा सा परफॉर्म किया है total expense की बात करें 3,503 इसे पहले 3,073 इसे पहले 2,096 लेक्शन रुपीज से लेक्शन रुपीज का यहां पर एक्सपेंस था तो कंपनी ने yearly quarterly दोनों बेस्पेंस भी यहां पर खर्च हुए ज्यादा पैसे profit for the period के अकर हम बात करते तो 983 लेक्शन रुपीज का profit है इससे पहले 712 लेक्शन यही कंपनी आपको अच्छे रिटन देखती हुई दिखाई देंगी यहां पर देखे 30 रुपी के आसपास का EPS इससे पहले 20 था इससे पहले 50 था तो तो अगर हम यहां पर बात करते हैं डिविदेंट 50 पैसे के यहां पर डिविदेंट इसने दिया है और T यहां पर आपक टोटल इंकम है इस बार कि इससे पहले 2470 था इससे पहले 775 था तो yearly basis as well as quarterly basis पे इंकम में आपर गिरावट है expense की बात करें expense बहुत जाद होते हुए दिखाई दिए 1572 लेक्षिंग रुपी से पहले 2176 से पहले 1472 तो कंपनी ने yearly basis पे expense बढ़े है quarterly basis पे expense यहां पर गड़ते इससे पहले company का loss कम था 672 लेक्षिंग रुपीस तो यहां पर आप देख सकते हैं EPS भी आपर negative में तो इस company से दूर रहिएगा यहां पर बात कर लेते हैं धनवर्शा यहां पर एक company है इस से लिटेट तो अगर हम यहां पर देखते EPS तो final EPS 5 पैसे का EPS company ने देते हुई नजर आई है यह चोटी company है चोटी company हम शायद इंका market cap नहीं होगा इस तरीके के पर फॉम नहीं किया होगा तो इसी तरीके के यहां पर dividend मिलता हुआ नजर आता है तो no issue dividend हमारा कोई मकसद भी नहीं होता है क्योंकि price appreciation is the best gain in share बजारा जर बात करें यहां पर in Lex में आपर result है अच्छा का सहाय पर perform किया है बात करें expense के expense भी बढ़ते हुए नजर आया है yearly basis पर भी आपर expense के बढ़ते हुए नजर आया है quarterly basis पर भी तो 1013 lakhs के expense से सब्छाए 73 त से पहले 535 lakhs रूपी का expense था profit for the period after tax कि अगर हम बात करते है ते 116 lakhs का profit है इससे पहले company negative में थी इसे पह पर profit था, तो company को अच्छा खासा yearly basis पर perform किया है, quarterly basis पर भी company ने अच्छा खासा perform किया है, negative से positive आ गई है, 22 पैसे का EPS है, इससे पहले 17 पैसे का negative में EPS था, इससे पहले 24 पैसे का EPS था, तो इस चीर को आपको ध्यान रखना है, इसके लाभ़ा बात कर लेते हैं, और को इस भी view ले लेंगे, अगर यहां पर हम देखें, इससे लेटे, तो यहां पर dividend, I think, इसने dividend दिया था, आप देख ली जिएगा और मुझे comment भी कर दी जिएगा, तो यहां पर in lakhs में ही यहां पर सब कुछ है, century ply आपको पता ही है, काफी famous भी है, TV pairs भी आती है, total income की बात करें, तो इस बार के 74,228 है, इससे पहले 65,554 है, इससे पहले 52,429 लेक्शन रुपीस का यहां पर profit, इंकम ती revenue था, तो quarterly yearly basis पर revenue बढ़े है, expense की बात करें, expense ही बढ़ते हुगे, जरा आरे 63,000 का है, expense है, इससे पहले 54,000 था, इससे पहले 47,000 expense थे, और profit for the period की अगर बात करते है, तो इससे पहले 38,79 लेक्शन रुपीस का profit था, तो yearly basis पर company ने लगबग 2x से भी ज्यादा perform किया है, quarterly basis पर भी company का performance काफी काफी तारीफ है, और बात करते है, EPS की 3,75 पैसे का EPS बार का है, इससे पहले 2,70 पैसे का था, इससे पहले 1,75 पैसे का था, तो company ने अच्छा गाते है, आपा perform किया है, century plan है, तो इसकी तरफ ध्यान दीजेगा, यह share कभी भी बाग सकता है, और इससे little अगर बात करूं, तो जिस तरीके कि इसने return दीए, कर पैटर भी बरा रहा है, तो यह शायद और उपर जा सकता है, और इसका all time high है, all time high है, 52 week है, इससे पहले जो इसने previous high दूसरे लोग को भी connect करें, so thank you so much, God bless.